हेलो स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में ब्राह्मणेतर साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले तो बात यह है कि ब्राह्मणेतर साहित्य कहते किसे हैं। तो जो बौद्ध धर्म के त्रिपिटक हैं, जातक कथाएं हैं और जो जैन धर्म का आगम साहित्य है, इनको ही ब्राह्मणेतर साहित्य कहा गया है। तो हमने अलग से भी त्रिपिटकों, जातकों और आगम साहित्य के बारे में वीडियो बनाए हैं। तो आप हमारे YouTube channel India old age को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे से आगे नए नए वीडियोस प्राप्त हों। तो देखिएगा, ब्राह्मणेतर साहित्य के अंतर्गत बौद्ध व जैन साहित्य आता है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे त्रिपिटकों के बारे में। तो त्रिपिटकों के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी प्राप्त आपको करनी हो तो आपको अलग से वीडियो देखना पड़ेगा। तो देखिएगा, यहाँ पर हमने संक्षिप्त रूप से त्रिपिटकों के बारे में बताया है। तो देखिएगा, त्रिपिटक है ये विभिन्न भाषाओं में अनुवादित किए गए ग्रंथ हैं। और जो त्रिपिटक ग्रंथ है इसमें भगवान बुद्ध द्वारा बुद्धत्व प्राप्त करने के समय से लेकर महापरिनिर्वाण तक दिए हुए प्रवचनों का संग्रह मिलता है। तो देखिएगा, ब्राह्मणेतर साहित्य के अंतर्गत सबसे प्राचीन ग्रंथ त्रिपिटक हैं। सर्वाधिक प्राचीन बौद्ध ग्रंथ भी त्रिपिटक ही हैं। त्रिपिटक बौद्ध धर्म के पाली भाषा में लिखित प्रमुख ग्रंथ हैं। तो त्रिपिटकों की रचना है वो पाली भाषा में की गई है। त्रिपिटक का शाब्दिक अर्थ है तीन पिटारियाँ, ठीक है ना। यह बौद्ध धर्म के प्राचीनतम ग्रंथ हैं। इनमें भगवान बुद्ध के उपदेश संग्रहित हैं। अब देखिएगा त्रिपिटकों के नाम, तो तीन पिटक कौन कौन से हैं? सुत्तपिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। तो कभी कभी परीक्षा में पूछ लेते हैं कि सुत्तपिटक किसे कहते हैं, विनय पिटक किसे कहते हैं, अभिधम्म पिटक किसे कहते हैं। तो देखिएगा, सुत्तपिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों व वचनों का संग्रह है। इसे बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। तो इंसाइक्लोपीडिया किसे कहा गया है? बौद्ध धर्म का सुत्तपिटक को। विनय पिटक, इसमें बौद्ध संघ के नियमों का उल्लेख है। अगला आता है अभिधम्म पिटक। तो अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन का विवेचन है।
अब देखिएगा जातक कथाएं। तो जातक कथा क्या है? जातकों में बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं हैं। जातक कथाएं ईसा पूर्व पांचवी सदी से दूसरी सदी तक की सामाजिक व आर्थिक स्थिति की जानकारी की अमूल्य स्रोत हैं और जातकों की संख्या 550 है। प्राचीनतम बौद्ध ग्रंथ पाली भाषा में है। कभी कभी आपका प्रश्न पूछ लेते हैं कि बौद्ध ग्रंथ कौन सी भाषा में है, वो है पाली भाषा। और पाली भाषा में लिखे गए बौद्ध ग्रंथों को प्रथम या द्वितीय ईसा पूर्व का माना गया है। बुद्ध घोषकृत विशुद्ध मग बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा का ग्रंथ है। यह बौद्ध सिद्धांतों पर प्रमाणित दार्शनिक ग्रंथ स्वीकार किया गया है। दीपवंश एवं महावंश की रचना क्रमशः चौथी व पांचवी शताब्दी में हुई थी। दीपवंश व महावंश जो पाली पाली में लिखे गए ग्रंथ हैं, इनमें मौर्यकालीन इतिहास की विस्तृत जानकारी मिलती है। पाली भाषा का ग्रंथ मिलिन्दपन्हो है जो नागसेन द्वारा रचित है और इस ग्रंथ में यूनानी राजा मिनांडर व बौद्ध भिक्षु नागसेन के दार्शनिक वार्तालाप हैं। दिव्यावदान में राजाओं व राजनीतिक स्थिति ज्ञात होती है। आर्य मंजूश्री मूलकल्प में बौद्ध दृष्टिकोण से गुप्त शासकों का विवरण मिलता है। अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का विवरण दिया गया है। महावस्तु एवं ललित विस्तार में गौतम बुद्ध का जीवन वृत्त दिया गया है। अश्वघोषकृत बुद्धचरित सौंदरानंद सारिपुत्र प्रकरण में तत्कालीन समय के सामाजिक धार्मिक जीवन की जानकारी प्राप्त होती है। तो ये तो हमने देखा बौद्ध बौद्ध साहित्य से संबंधित। अब देखिएगा जैन साहित्य। तो जो जैन साहित्य है ये विशेष, जो जैनियों की विशेष जो देन है वह साहित्य और कला के क्षेत्र में रही है। जैन विद्वानों ने विभिन्न कालों में लोक भाषाओं के माध्यम से अपनी कृतियों की रचना करके इनके विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। देखिएगा जो प्राकृत, अपभ्रंश, कन्नड़, तमिल, तेलुगु आदि भाषाओं में जैन साहित्य मिलता है।
प्राकृत भाषा को विकसित करने में जैन लेखकों के कार्य सराहनीय हैं। और पूर्व मध्यकाल में हेमचंद्र जैसे विद्वान हैं, उन्होंने काव्य, व्याकरण, ज्योतिष, छंद शास्त्र आदि विविध विषयों पर प्राकृत एवं अपभ्रंश भाषाओं में साहित्य लिखकर इन भाषाओं का बहुमुखी विकास किया था। और दक्षिण में कन्नड़ और तेलुगु में भी जैनियों के साहित्य मिलते हैं। तमिल ग्रंथ कुरल में कुछ भाग भी जैनियों द्वारा रचे गए हैं। इनके अलावा कुछ ऐसे ग्रंथ भी हैं, जैन ग्रंथ ऐसे भी हैं जो संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। तो देखिएगा, जैन साहित्य जैन साहित्य है वह आगम साहित्य कहलाता है या फिर इसको सिद्धांत साहित्य भी कहते हैं। जैन आगमों में बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छह छंद सूत्र हैं। आचारांग सूत्र में जैन भिक्षुओं के आचार नियमों का वर्णन है। भगवती सूत्र में महावीर स्वामी के जीवन वृत्त का उल्लेख है। इसमें सोलह महाजन पदों का उल्लेख भी है। हेमचंद्र कृत परिशिष्ट पर्व अनेक ऐतिहासिक घटनाओं का उल्लेख करता है। भद्रबाहुकृत कल्प सूत्र में जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास की जानकारी मिलती है। उद्योतन सूरी कृत कुवलयमाला में जैन समाज की सामाजिक व धार्मिक स्थिति का वर्णन मिलता है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने जो ब्राह्मणेतर साहित्य के नाम से जाने जाते हैं, त्रिपिटक, जातक कथाएं और जैन साहित्य के बारे में पढ़ा। अंत तक हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।